Vande Mataram, welcome Today Exam Classes. जी हाँ दोस्तों, आज है 25 अगस्त 2021। 25 अगस्त 2021 के जितने भी मोस्ट इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स बनते हैं वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, तो ध्यान से देखिएगा दोस्तों, वीडियो को जरा भी स्किप ना करिएगा और चैनल को आगे से आगे शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, अगर आपको ये क्वेश्चन आपके कंपटीशन लेवल की तैयारी को और भी मजबूत बनाते हैं तो। तो चलिए आपके सामने ये पहला क्वेश्चन आज के today's current affairs. Question number first, केंद्र सरकार ने नए बनाए गए सहकारिता मंत्रालय का संयुक्त सचिव किसे नियुक्त किया गया है? अभय कुमार सिंह, राहुल सचदेवा, मनोज अग्रवाल, विनय कुमार त्रिपाठी। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number A is correct, Abhay Kumar Singh को। केंद्र सरकार ने अभय कुमार सिंह को देश में सहकारिता आंदोलन को मजबूत करने के लिए हाल ही में गठित सहकारिता मंत्रालय का संयुक्त सचिव नियुक्त किया है। अभय कुमार सिंह भारतीय प्रशासनिक सेवा आई ई ए एस एस के 2004 बैच के बिहार कैडर के अधिकारी और उन्हें नवनिर्मित मंत्रालय के संयुक्त सचिव के पद पर नियुक्त किया गया है। किन्हें किया गया है? अभय कुमार सिंह को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर सेकंड, उत्तर प्रदेश सरकार ने राम मंदिर तक जाने वाले मार्ग का नाम निम्न में से किस पूर्व मुख्यमंत्री के नाम पर रखने की घोषणा की है? नारायण दत्त तिवारी, कल्याण सिंह, विश्वनाथ प्रताप सिंह, मुलायम सिंह यादव। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number B is correct होगा, कल्याण सिंह। उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने बताया है कि अयोध्या में राम जन्मभूमि परिसर तक जाने वाली सड़क का नाम कल्याण सिंह मार्ग रखा जाएगा। इसके साथ ही अलीगढ़ एयरपोर्ट का नाम भी कल्याण सिंह के नाम पर रखने का विचार चल रहा है। बताया जा रहा है कि इसको लेकर कैबिनेट में फैसला जल्द हो सकता है। किसके नाम से होगा? हाल ही में निधन हुआ कल्याण सिंह का, पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के नाम से रखा जाएगा। Next question, question number third आपके सामने, केंद्र सरकार ने कितने लाख करोड़ रुपए के नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन का घोषणा किया है? 2 लाख करोड़ रुपए, 4 लाख करोड़ रुपए, 6 लाख करोड़ रुपए, 9 लाख करोड़ रुपए। तो इसका सही ऑप्शन होगा दोस्तों option number C is correct, 6 lakh crore रुपए। केंद्र सरकार ने 6 लाख करोड़ रुपए के नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन का घोषणा किया है।
इस स्कीम के जरिए रोड, रेलवे से लेकर पावर सेक्टर में इंफ्रा एसेट मोनेटाइजेशन किया जाएगा। इसका मकसद इंफ्रास्ट्रक्चर एसेट्स को मोनेटाइज करना है, जिसमें एनर्जी से लेकर रोड और रेलवे सेक्टर शामिल हैं। कितने लाख करोड़ रुपए? छः लाख करोड़ रुपए मोनेटाइजेशन पाइपलाइन की घोषणा की गई है। किसने की है? केंद्र सरकार ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर फोर, वायु प्रदूषण को कम करने के मकसद से देश का पहला स्मोक टावर निम्न में से किस शहर में लगाया गया है? पटना, लखनऊ, चेन्नई, दिल्ली। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number D is correct, Delhi में लगाया गया है। दिल्ली में वायु प्रदूषण को कम करने के मकसद से देश का पहला स्मोक टावर कॉनॉट पैलेस में लगाया गया है। अमेरिकी तकनीक से बना ये स्मोक टावर हवा में प्रदूषण की मात्रा को कम करेगा। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कनॉट पैलेस में 23 अगस्त 2021 को देश को पहले स्मोक टावर का उद्घाटन किया है। स्मोक टावर कहाँ लगाए गए हैं? दिल्ली में लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में किस वरिष्ठ अधिकारी ने सूचना व प्रसारण मंत्रालय में नए सचिव के रूप में कार्यभार संभाल लिया है? मोहन सेठ, अपूर्व चंद्र, राकेश त्यागी, अनुपम सचदेवा। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number B is correct, Apurva Chandra है, उसने अभी अपना कार्यभार संभाल दिया है। किसने संभाल दिया है? अपूर्व चंद्र। भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस के वरिष्ठ अधिकारी अपूर्व चंद्र ने 23 अगस्त 2021 को सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के बतौर सचिव पदभार ग्रहण किया है। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने एक बयान में कहा है कि महाराष्ट्र कैडर के उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के आईएएस अधिकारी चंद्र श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के सचिव भी रहे हैं। कौन रहे? अपूर्व चंद्र, जिन्होंने अभी हाल ही में सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय में नए सचिव का कार्यभार संभाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआई ने मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड पर अनुचित व्यापार व्यवहार में शामिल होने पर कितने करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? 200 करोड़ रुपए, 300 करोड़ रुपए, 400 करोड़ रुपए, 500 करोड़ रुपए। तो इसका सही ऑप्शन होगा दोस्तों option number A is correct होगा, 200 करोड़ रुपए। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआई ने देश की सबसे बड़ी कार विनिर्माता मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड पर अनुचित व्यापार व्यवहार में शामिल होने पर 200 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। इसके साथ ही सीसीआई ने कंपनी को प्रतिस्पर्धा रोधी व्यवहारों में शामिल नहीं होने तथा उन्हें बंद करने का भी निर्देश दिया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत और किस देश ने 20 अगस्त 2021 को ए के एक सौ तीन राइफल खरीदने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? जापान, नेपाल, चीन, रूस। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number D is correct, रूस के साथ समझौता किया है। भारत और रूस ने 20 अगस्त 2021 को A K one zero three rifle खरीदने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है। ये सौदा मेगा इन्फेंट्री आधुनिकीकरण कार्यक्रम के एक भाग के रूप में किया गया है। इस कार्यक्रम के तहत भारतीय सेना के लिए रूस से कई ए के वन जीरो थ्री श्रृंखला की असॉल्ट राइफलें खरीदी जा रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर एट, भारत के अमित खत्री ने केन्या की राजधानी नैरोबी में under twenty world athletic championship में दस हजार मीटर पैदल चाल में कौन सा पदक हासिल किया है? स्वर्ण पदक, कांस्य पदक, रजत पदक या इनमें से कोई? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number C is correct है, रजत पदक। भारत के अमित खत्री ने केन्या की राजधानी नैरोबी में under twenty world athletic championship में दस हजार मीटर पैदल चाल में रजत पदक हासिल किया है। अमित खत्री ने ये दूरी बयालीस मिनट सत्रह दशमलव चार नौ सेकेंड में पूरी की है, जबकि इस स्पर्धा का स्वर्ण पदक केन्या के हैरी स्टोन वानयोनी ने जीता है। इन्होंने ये दूरी बयालीस मिनट दस दशमलव आठ चार सेकेंड में तय की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर नाइन, केंद्रीय सतर्कता आयोग के सलाहकार बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? B P Pathak, S K John, T M Bhasin या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number C is correct, T S Bhasin. केंद्रीय सतर्कता आयोग के बैंकिंग और वित्तीय धोखाधड़ी सलाहकार बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में टी एम भसीन को नियुक्त किया गया है। उनका कार्यकाल 21 अगस्त 2021 से पहले अगले दो वर्षों की अवधि के लिए चुना गया है। इन्हें 50 लाख से अधिक बैंक की धोखाधड़ी की जांच और कार्यवाही की सिफारिश के लिए एक पैनल का गठन भी किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर टेन, किस राज्य सरकार ने लाडली लक्ष्मी योजना लॉन्च की है? उड़ीसा, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number D is correct है, मध्य प्रदेश राज्य ने की है। मध्य प्रदेश राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने लाडली लक्ष्मी योजना लॉन्च की है। इस योजना के अंतर्गत प्रदेश के कॉलेज में एडमिशन लेने पर बेटी को लाडली लक्ष्मी योजना के तहत बीस हजार रुपये देने की घोषणा की गई है। इसी प्रकार हमारे साथ बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल पर रोजाना की करंट अफेयर तथा अलग-अलग कंपटीशन लेवल की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे यूट्यूब को आगे से आगे शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, तो लाइक तो ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। वंदे मातरम।